फ्रेंड्स, जय हिंद, स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, अब जबकि bsf hcm के फिजिकल की चर्चाएँ लगातार गर्म हो रही हैं, लगातार चर्चाएँ बढ़ रही हैं कि इस दिन फिजिकल होगा, इस दिन होगा, तो इसी बीच बहुत सारी अफवाहें भी उड़ना स्टार्ट हो गई हैं। ठीक है, क्योंकि इस बार आप जानते हैं कि bsf ने कंबाइंड भर्ती निकाली है। जितने भी सीएपीएफ हैं, जो पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, सभी की कंबाइंड हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई स्टेनो की भर्ती होने जा रही है। तो ऐसे में बहुत सारे रूमर्स हैं, जिन बच्चों को मेरे पास आज कम से कम 20 से 25 व्हाट्सएप पे मैसेज आए हैं बच्चों के कि क्या ऐसा होगा कि एक भी पोस्ट नहीं मिलेगी, जिस पोस्ट को हमने प्रेफरेंस में आगे रखा है अगर उसकी कट ऑफ को हम पार नहीं कर रहे हैं तो क्या दूसरी पोस्ट हमें नहीं मिलेगी। इस प्रकार के बहुत सारे डाउट है जो इलॉजिकल है। तो ये वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और दोस्तों bsf hcm के लिए हमने 150 प्लस सिलेक्शन का टारगेट लिया है, संकल्प लिया है। आपके साथ कदम से कदम मिला के मैं तैयारी करवाऊंगा। तो अगर आप भी हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं, अगर आप भी इस जर्नी का हिस्सा बनना चाहते हैं और अगर आप भी अपने और अपने माँ-बाप के सपने को साकार करना चाहते हैं, तो आप चाहो तो हमारे पेड कोर्स में आ सकते हो। जिनको कंसेप्ट पढ़ना है वो पेड कोर्स में आ जाइए। अगर पेड कोर्स में नहीं भी आना है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा और डेली हमारे साथ आप क्लास में ज्वाइन जरूर करिएगा, है ना। बिना पढ़े तख्तो ताज नहीं होगा दोस्तों। चैंपियन पैदा नहीं होते, चैंपियन को बनाया जाता है मेहनत से। तो अगर आपको भी चैंपियन बनना है अपने माँ-बाप का तो मेहनत करनी पड़ेगी। यहां पे आपके लिए एक डायलॉग लिखा है कि या तो इतिहास बना दोगे, संकल्प लीजिए, क्योंकि बिना संकल्प के कोई भी मंजिल हासिल नहीं होती। ठीक है, जब तक आप संकल्प नहीं लोगे, जब तक आपके अंदर ये टार एक आग नहीं होगी कि मुझे इस बार ये करना ही करना है, तब तक आपको यही लगेगा कि मैं यार रेलवे एनटीपीसी कर लेता हूं, मैं रेलवे ग्रुप डी की कर लेता हूं, मैं एसएससी जीडी कर लेता हूं, मैं बैंक क्लर्क की कर लेता हूं, मैं मतलब हजार वैकेंसी आएंगी, हर भर्ती का आप फॉर्म भरोगे और कहीं भी सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। इससे अच्छा है कि संकल्प लीजिए, टारगेट रखिए कि मेरे को इस भर्ती में इस बार सिलेक्शन लेके ही रखना है, और जज्बा इतना होना चाहिए कि डेली आप उस टारगेट को अचीव करने के लिए डेली आप प्रयास करें। तो मेरा आपको एक स्लोगन है कि या तो इतिहास बना दोगे या खुद इतिहास बन जाओगे। दोस्तों, इस बार अगर आप सफल नहीं हुए तो फिर कोई और भर्ती आएगी, उसके फॉर्म आप अप्लाई करोगे, उसकी तैयारी आपको करनी पड़ेगी। यही मैथ, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश आपको फिर पढ़ना पड़ेगा, उस फिजिकल की तैयारी आपको फिर से करनी पड़ेगी, फिर से आपको मेहनत करनी पड़ेगी। तो आधी अधूरी तैयारी ना करके एक बार में ही सारी बाधाओं को पार करते हुए अपनी मंजिल को पा लीजिए, इससे अच्छा कुछ भी नहीं है। और छोटी सी उम्र में बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने अभी भी बारहवीं पास किया था और अभी 18-19 साल के हुए हैं, उनका ये पहला ही फॉर्म होगा। तो पहले ही फॉर्म में और पहले ही भर्ती में डायरेक्ट हेड कांस्टेबल, भैया लोगों को कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल बनने में अगर किसी ने bsf ज्वाइन किया है कांस्टेबल जीडी से, तो उसको कांस्टेबल से हेड कांस्टेबल बनने में 20 साल का टाइम लग जाता है। आईटीबीपी में 12 से 15 साल का टाइम लग रहा है अभी। खाली एसएसबी में थोड़ा जल्दी प्रमोशन हो रहा है, नहीं तो सभी की सभी पैरामिलिट्री फोर्सेज में 12 से 15 साल नॉर्मल लगते हैं दोस्तों। और एक आप छोटे से प्रयास से सीधा ही हेड कांस्टेबल, और वो भी मिनिस्ट्रियल, मिनिस्ट्रियल की पावर कितनी होती है आपको पता नहीं है दोस्तों। ये एक केंद्र बिंदु होता है, बड़े अधिकारी और जो आपके बी, जो बी क्लास सी क्लास ऑफिसर जो कांस्टेबल होते हैं उनके बीच की कड़ी होता है मिनिस्ट्रियल, एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट इसको बोला जाता है, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट हो जाएगा अगर छोटी सी उम्र में हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जॉब आप पा लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं। WhatsApp group भी मैं बना रहा हूं, तो WhatsApp group में क्या होगा, कोई बहुत ज्यादा खास नहीं होगा। बहुत सारे बच्चे आते हैं फिर वो कहते हैं कि क्या डाल रहे हो, डेली आपको न्यूज़पेपर डाल देंगे, मंथली करंट अफेयर की मैगजीन डाल देंगे, इसके अलावा कोई जीके वगैरह की हमारे पास अगर नोट्स आएंगे, कोई बुक होगी अच्छी सी तो वो डाल देंगे, ठीक है। तो उनसे आप तैयारी कर सकते हो, ठीक है। तो WhatsApp group भी मैं बढ़ा रहा हूं, अगर आप चाहो, अगर आप भी इस अचीवमेंट में, इस टारगेट में शामिल होना चाहते हो तो भैया नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। कॉल नहीं करना, खाली व्हाट्सएप करना है, ठीक है दोस्तों। और एक बात ध्यान रखिएगा, इस ग्रुप में तभी आइए जब आप डेली क्लास लेना चाहते हो। आपको ये रखना पड़ेगा, हर बच्चा जो इस WhatsApp group में आएगा उसको डेली मेरी क्लास में आना पड़ेगा। क्लास आपकी यूट्यूब पे होगी, इसके अलावा एप्लीकेशन पे आपको लेना है तो ले लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। लेकिन इस ग्रुप में अगर आप आ रहे हो तो डेली क्लास में आना पड़ेगा। जितने बच्चे इस ग्रुप में होंगे, चाहे वो पचास हो, चाहे सौ हो, चाहे डेढ़ सौ हो, सभी को सभी क्लास में आना पड़ेगा, क्योंकि बिना आपके आप खुद ही नहीं तैयारी नहीं करोगे तो सिलेक्शन किसका होगा, मेरा थोड़ी होगा, आपका ही होगा ना। तो मेहनत आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। आइए अब बात करते हैं मुद्दे की। तो ये बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर कैसे होगा, कैसे होगा, कहीं पोस्ट मिलेगी कि नहीं मिलेगी। तो इस बार आप जानते हैं कि हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की 1243 से ज्यादा वैकेंसियां हैं। अब यहां पे सबसे ज्यादा वैकेंसियां सीआईएसएफ की हैं, तो जाहिर सी बात है बच्चों ने पहली चॉइस हो सकता है सीआईएसएफ रखी हो। बहुत सारे बच्चे bsf को पसंद करते हैं तो पहली चॉइस उन्होंने bsf रखी होगी। इसी प्रकार सीआरपीएफ को तो कम ही बच्चे पसंद करते हैं, आईटीबीपी को भी आगे रखा होगा, और एसएसबी ने तो कला मतलब कमाल कर रखा है, केवल पांच वैकेंसियां हैं। इनकी एक वैकेंसी 115 पदों पे है 2021 की, वो भी कंप्लीट नहीं हुई है। आसाम राइफल में 35 वैकेंसियां हैं। तो जो बंपर वैकेंसियां हैं वो तो आपकी सीआईएसएफ, सीआरपीएफ और bsf में है। आईटीबीपी में भी 200 से कम वैकेंसियां हैं क्योंकि ये छोटी फोर्स है। ठीक है दोस्तों, तो अब आपको बहुत सारे बच्चों ने क्या किया होगा भैया, आईटीबीपी को पहले रखा होगा या किसी ने एसएसबी को पहले रखा होगा। वैकेंसी हालांकि पांच है लेकिन रखा फिर भी होगा। किसी ने सीआईएसएफ को पहले रखा होगा, किसी ने bsf को ऊपर रखा होगा। तो क्या होगा फिर? देखिए भाई, एक चीज आप समझ लीजिए, जैसे हरियाणा की मैं बात करूं तो भैया आपने एक चीज समझी होगी कि एसएससी जीडी की जो कट ऑफ लगी है 134 पॉइंट कुछ पे लगी, यानी 134 नंबर जिसके थे उसको फिजिकल के लिए बुलाया गया। अब ऐसा बच्चा जिसके मान लीजिए 134 नहीं 135 नंबर है, कोई कैंडिडेट है जिसका नाम है ए और उसका स्कोर है जी 135, ठीक है जी। अब उसका फिजिकल पास हो जाता है और मान लीजिए वो मेडिकल भी पास कर लेता है, हालांकि उसमें भी सात से कम तीन गुना चार गुना बच्चे बुलाएंगे, बुलाए थे, लेकिन मैं मान लेता हूं कि भैया ये बच्चा सारे प्रोसेस इन्हें पास कर दिए होंगे, ठीक है। अब ये 135 नंबर लेके बैठा है और ये इंतजार कर रहा है फाइनल मेरिट का। अब मान लीजिए फाइनल मेरिट जाती है भैया 140 नंबर पे, भैया हरियाणा से जो बच्चा होगा मिनिमम 140 नंबर जिसके होंगे वो सेलेक्टेड हो जाएगा, तो ये तो बाहर हो गया, ठीक है। अच्छा जी, एक कैंडिडेट दूसरा है जो बी है जिसका स्कोर है 141 नंबर, उसने भी सारे प्रोसेस पास कर लिए हैं। अब मुझे ये पता करना है कि इसका सिलेक्शन किस पे होगा। अब ये जो बी बच्चा है ना भैया, इसने प्रेफरेंस रखा है सबसे पहले भैया एनआईए रखा है इसने, तो सबसे पहले एनआईए रखा है, एसएसएफ रखा है, फिर सीआईएसएफ रखा है, फिर bsf रखा है, फिर आईटीबीपी, यानी सबसे नीचे इसको क्या लिख रहा है भैया, सीआरपीएफ इसने सबसे नीचे रखा है, है ना। 141 वो मिनिमम कट ऑफ होगी जब इस बच्चे का सिलेक्शन हो जाएगा किसी ना किसी पोस्ट पे। लेकिन इसने पहले प्रेफरेंस तो एनआईए रखी है, तो क्या 141 में एनआईए हो जाएगा? नहीं होगा। एनआईए की कट ऑफ देखेंगे, फिर एनआईए से मैच नहीं कर रहा होगा, फिर इसको देखेंगे एसएसएफ, फिर इसको देखेंगे सीआईएसएफ, कहीं मैच नहीं करेगा, तो आखिरी में इसको लास्ट प्रेफरेंस मिल जाएगी, यानी इसको सीआरपीएफ में भेज दिया जाएगा। बात आगे समझ में। एक दूसरा बच्चा है जो सी है, हरियाणा की कट ऑफ कितनी गई है दोस्तों, 140। एक बच्चा है जो हरियाणा से बिलोंग करता है जिसका नाम सी है और उसका स्कोर है भैया 150, ठीक है। तो इसको क्या होगा, इसको यह होगा कि ये देखा जाएगा कि क्या 150 में एसएसएफ मिल रही है क्या, यानी इसका स्कोर क्या उस पर्टिकुलर कट ऑफ को पार कर रहा है जिसके लिए वो पोस्ट की प्रीफरेंस डलवाई गई थी। यानी मैं कह रहा हूं कि एसएसएफ मान लीजिए मिल रही है भैया एक उनचास नंबर पे, जिस बच्चे के एक सौ उनचास नंबर होंगे हरियाणा से, उसको मान लेते हैं कि ऐसा सब मिल रही है, तो क्या इसको मिलेगी कि नहीं मिलेगी? डेफिनेटली मिलेगी, लेकिन इसको मिलेगी क्या? नहीं मिलेगी, इसको तो सबसे लास्ट वाली मिलेगी। तो सेम कहानी वही है कि भैया सेम प्रीफरेंस के आधार पे, कई बच्चे मेरे से कह रहे थे कि भैया जैसे फर्स्ट प्रीफरेंस नहीं मिली तो क्या कोई जॉब नहीं मिलेगी, ऐसा किस बेवकूफ ने आपको बता दिया? जो प्रोसेस एसएससी जीडी में हुआ है वही सेम कहानी आपकी हो जाएगी। जैसे मान लीजिए भैया आशा इनकी हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की जो फाइनल कट ऑफ है, फाइनल कट ऑफ है, मान लेता हूं भैया इनकी गई 83 गई, मान लेते हैं भैया जनरल कैटेगरी से, ठीक है जी। अब एक बच्चा है जिसके मान लीजिए जनरल कैटेगरी में भैया उसके 93 नंबर हैं या 94 नंबर हैं, ये बच्चा है जिसके 94 नंबर हैं, ठीक है, और इसने भैया पहली प्रेफरेंस पे रखा है आईटीबीपी को, दो पे रखा है मान लीजिए इसने एसएसबी को, तीन पे रखा है इसने मान लीजिए bsf को, और चार पे रखा है मान लीजिए इसने भैया सीआईएसएफ को। और मैं मान लेता हूं कि भैया इनकी जो कट ऑफ है इनकी अलग अलग गई है, मान लीजिए सीआईएसएफ की गई है भैया यहां पे 95 गई है, एसएसबी की मान लीजिए 90 गई है, इसकी मान लीजिए भैया 88 गई है, इसकी मान लीजिए 90 या 87 गई है, इस प्रकार से सीआरपीएफ की मान लीजिए 86 गई है, और इसकी मान लेते हैं 83 गई है, ठीक है। अब आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। एक बच्चा है जिसका स्कोर कितना है 94, तो 94 के अकॉर्डिंग तो इसको फोर्स मिलनी चाहिए थी या तो एसएसबी या आईटीबीपी, यानी ये सारी फोर्स में से कोई एक फोर्स इसको मिल सकती थी। सीआईएसएफ नहीं मिल रही। या मैं और आपको आसान कर देता हूं भैया, सीआईएसएफ की कट ऑफ मान लेते हैं भैया 95 ना जाके 92 गई, ये मान लेते हैं, ठीक है। इस बच्चे का स्कोर कितना है 94, तो इसका स्कोर तो 94 है, इसके अनुसार तो इसको मिलना चाहिए सीआईएसएफ नहीं, क्योंकि इसने प्रेफरेंस क्या दे रखा है आईटीबीपी, तो इसको मिल जाएगी आईटीबीपी। एक दूसरा बच्चा है, एक दूसरा बच्चा है बी, जिसका स्कोर है मान लीजिए 84, स्कोर है 84, कट ऑफ को जस्ट पार के 84 है, लेकिन इसने पहली चॉइस पे रखा है सीआईएसएफ को, दूसरी पे एसएसबी, तीसरी पे आईटीबीपी और लास्ट में रखा आसाम राइफल। तो आप मुझे बताइए इसको कौन सी फोर्स मिलेगी? आप खुद समझदार हैं, क्या इसको 84 में सीआईएसएफ मिलेगी? नहीं। क्या एसएसबी मिलेगी? नहीं। क्या आईटीबीपी, bsf, सीआरपीएफ? नहीं। इसको मिलेगी भैया आसाम राइफल, ठीक है। एक बच्चा है सी, जिसका स्कोर है मान लीजिए 89 नंबर या 88 है, और इसने फर्स्ट चॉइस रखी है, मान लीजिए सीआईएसएफ रखा है, मान लीजिए यही क्रम रखा है, तो इसको आप मुझे बताइए कौन सी फोर्स मिलेगी? तो सीआईएसएफ तो नहीं मिलेगी ना, 88 में तो इसको सीआईएसएफ नहीं मिलेगी। नंबर दो एसएसबी मिलेगी क्या? एसएसबी भी नहीं मिलेगी। हालांकि प्रेफरेंस मैंने सीआईएसएफ एसएसबी को आगे रखा, लेकिन इसका उतना स्कोर नहीं था कि इसको सीआईएसएफ एसएसबी मिले, तो फिर इसको मिलेगी या तो आईटीबीपी या फिर bsf. ये देखा जाएगा कि भैया नंबर तीन पे मान लीजिए इसने bsf रखा है तो bsf मिल जाएगी। फिर स्कोर 88 है लेकिन कट ऑफ इसकी आईटीबीपी को पार कर रही है, लेकिन नंबर तीन पे प्रीफरेंस क्या है इसकी? bsf, तो bsf मिल जाएगी। उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गई कि बहुत लंबी चौड़ी कहानी नहीं है। कहने का मतलब अगर आपने मिनिमम कट ऑफ को पार कर लिया, मिनिमम कट ऑफ जो फाइनल कट ऑफ होगी मिनिमम, उसको अगर आपने पार कर लिया तो आपको कोई ना कोई फोर्स अवश्य रूप से मिलेगी। अब वो देखा जाएगा कि उस पर्टिकुलर फोर्स की कट ऑफ कितनी थी और आपका स्कोर कितना था। तो आपके स्कोर और आपके प्रेफरेंस के आधार पे आपको आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग फोर्स मिलेगी। पहली चॉइस नहीं मिलेगी तो दूसरी मिलेगी, दूसरी नहीं तो तीसरी मिलेगी, according to cut off and your preference and your score. ठीक है, तो ये डाउट था बच्चों का, उम्मीद करता हूं कि डाउट आपका क्लियर होगा। आपको ये इन चीजों में पढ़ना ही नहीं है, आपको अपने फिजिकल की तैयारी करना है, क्योंकि फिजिकल में रहे तो फिर किसी भी इवेंट में शामिल नहीं हो पाओगे, ये सारी की सारी चीजें धरी की धरी रह जाएंगी। ठीक है, और दूसरा फिजिकल से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है रिटन एग्जाम, और रिटन एग्जाम इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि रिटन के आधार पे टाइपिंग में बुलाया जाएगा और फाइनल सिलेक्शन भी रिटन एग्जाम के स्कोर के आधार पे ही तय किया जाएगा। तो अगर आप रिटन एग्जाम में ज्यादा से ज्यादा स्कोर करना चाहते हैं, सिलेक्शन को सुनिश्चित करना चाहते हैं, डेढ़ सौ प्लस सिलेक्शन का टारगेट हमने रखा है, तो कम से कम 200 से 250 बच्चे तो चाहिए ना, है ना। ऐसा नहीं कि डेढ़ सौ का टारगेट रखा, डेढ़ सौ मेरे पास आ रहे हैं, सौ परसेंट रिजल्ट तो कोई भी नहीं दे पाएगा ना। तो यह है कि कम से कम ढाई सौ बच्चे मुझे चाहिए, तो ढाई सौ बच्चे अगर मेरे साथ जुड़ रहे हैं WhatsApp group में तो डेढ़ सौ प्लस सिलेक्शन का टारगेट जो है आसानी से अचीव हो जाएगा। तो ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप इस पे व्हाट्सएप कीजिए, लिखिए bsf hcm, हम आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे और ग्रुप में अभी कुछ नहीं मिलेगा। ठीक है, मंडे से आपको डेली न्यूज़पेपर वगैरह, इंग्लिश को कोई भी जो इंपॉर्टेंट होगा आपके एग्जाम के लिए, कंप्यूटर वगैरह, सारी चीजें आपको धीरे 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 डलती रहेंगी। ठीक है, तो आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोर्स करना चाहते हैं, भैया मैथ पढ़ना चाहते हैं, कंसेप्चुअल रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं, हिंदी, तो आप इस कोर्स में आ सकते हैं। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद।